यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं एलटी के सिलेबस के बारे में। तो एलटी का जो सिलेबस है, बहुत सारे ग्रुप में पूछ रहे हैं कि एलटी का सिलेबस किस तरह से किया जाए, उसमें इम्पोर्टेंट राइटर्स कौन से हैं और अनइम्पोर्टेंट राइटर्स कौन से हैं, हमें क्या स्टडी करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। लेक्चरर में आप लोगों को दे रखे हैं कि ये राइटर हैं, तो आप उन्हें ये मान के चल सकते हैं कि सिलेबस है, उसी राइटर को आप स्टडी कीजिए। यहाँ थोड़ा सा ये है कि बहुत हौच-पौच है और समझ में थोड़ा कम आएगा कि क्या स्टडी करना चाहिए। तो देखिए, सब्जेक्ट कंसर्न लिखा रहता है कि सब्जेक्ट जो भी कंसर्न सब्जेक्ट का आपका पेपर होगा उससे रिलेटेड। तो जब भी ये बात आती है तो बात आती है कि आपका जो ग्रेजुएशन का सिलेबस होगा और पोस्ट ग्रेजुएशन का सिलेबस होगा, तो वो पूरा आपका उसमें आ जाता है। अब इसमें देखिए कि ग्रामर जब लिखा है, grammar and its uses, grammar का मतलब होता है कि सब कुछ ग्रामर में, ठीक है। तो अब हम फोकस कहाँ करें? अब देखिए, बेसिक चीज़ें तो आदमी कर लेता है, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा कि आपके टेंसेज, मॉडल्स वगैरह जो भी आप प्रिपेयर कर रहे हैं उन्हें करते रहिए, लेकिन साथ में आप क्लॉजेज हो गए, <clears throat> क्लॉजेज हो गए आपके, सेंटेंस टाइप्स हो गए, ठीक है, कॉम्प्लेक्स हो गए, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस हो गए, ये सारी चीज़ें आप स्पेशल यूजेस आप लोगों को पता होने चाहिए ग्रामर में। अब ग्रामर उन्होंने डाला है कि ग्रामर में सब कुछ आएगा। अब आते हैं चलिए लिटरेचर में। लिटरेचर में देखिए थोड़ा ध्यान से अगर आप देखेंगे कि उन्होंने लिखा है, सिलेबस में लिखा है ड्रामा। अब ड्रामा का मतलब है कि जब से इंग्लिश लिटरेचर शुरू हुआ और आज तक सारा ड्रामा उसमें आएगा, जितने ड्रामाज लिखे गए होंगे। उसके बाद लिखा हुआ है ब्रिटिश प्रोज। तो जब हम इंग्लिश लिटरेचर पढ़ रहे हैं तो ब्रिटिश प्रोज, जब ब्रिटिश प्रोज में तो सारी चीज़ें आ गई। आगे जाएंगे आप तो यहाँ पे आपको मिलेगा पोइट्री। अब पोइट्री अगर आप ध्यान से देखेंगे, वो लिख रहे हैं British poetry, American poetry, Indian English poetry till eighteen century. अब उसके बाद फिर से देखिए nineteen century, twenty century British poetry, American and Indian English poetry. Okay, ये आ गया आपका। तो उन्होंने लिखा यहाँ पे ड्रामा और पोइट्री भी सब आ गई है, और आपके उसके बाद उन्होंने लिख दिया fiction, fiction, British fiction, Indian English fiction, okay, and Indian short stories. तो इसमें छूटा क्या है, आप ध्यान से अगर देखेंगे तो इसका मतलब है जो टोटल है उसका मतलब है आपको कि हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर में आपकी अच्छी पकड़ होनी चाहिए।
अगर आप कुछ राइटर को पिक करने की कोशिश करेंगे तो काफ़ी सारे छूट भी जाएंगे। इसलिए मेरा जो पहला जो आपको लोगों को सजेशन है वो सजेशन है कि आप हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर को बहुत स्ट्रॉन्ग कीजिए फ्रॉम फोर्टीन सेंचुरी टू मॉडर्न। जब आपके पास यहाँ पर एक स्केलेटन होगा स्टडी करने का, अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि अगर आपको हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर इससे पहले आपने तैयार नहीं किया है तो आप किस तरह से उसे तैयार करेंगे या आपकी तैयारी किस तरह से होनी चाहिए। तो थोड़ा सा इसे आ, समझने की कोशिश कीजिए कि कैसे आप इसे तैयार करेंगे। सबसे पहले आप लोगों के पास में टाइमलाइन बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि आप थर्टीन सेंचुरी से शुरू कर रहे हैं, फिर fourteen century, fifteen century, sixteen century, seventeen, eighteen, nineteen, alright and twenty. अब इसको आपको क्या करना है, फिल करना है। सारी जितने हैं सारी सेंचुरीज को आपको फिल करना है। कुछ इसके जो रिप्रेजेंटेटिव राइटर्स हैं, जो आपके रिप्रेजेंटेटिव राइटर्स हैं उनको आप ले लीजिए, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव राइटर्स और उनके वर्क्स, ठीक है। अब उसके बाद जैसे आपके पास में मिल्टन आ गया, आ, उसके बाद इस तरह से आप ड्राइडन ले लीजिए और पोप ले लीजिए। यहाँ आपके पास ऊपर चलेंगे तो और मॉडर्न में आप टी एस इलियट ले लीजिए। इस तरह से एटलीस्ट आपको एक जो एज है उसके फाइव फाइव राइटर्स और उनके वर्क्स आप लोगों को करने हैं। साथ में आपको जो इम्पोर्टेंट है वो क्या है, जैसे यहाँ से आप आएंगे फोर्टीन सेंचुरी से तो आप लोगों को शुरुआत से आप ले सकते हैं कि चौसर हो गया, और उसके बाद आप ले सकते हैं शेक्सपियर। तो इस तरह से ये सिर्फ आपको एग्जाम्पल के लिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। इनके कुछ वर्क्स लीजिए और जो जो वर्क्स हैं उनसे रिलेटेड कुछ टर्म्स आते हैं, जो रिलेटेड टर्म्स आते हैं उनको रिलेटेड टर्म्स जरूर कीजिए कि किस समय कौन से हैं। जैसे आप मॉडर्न पीरियड में आएंगे तो यहाँ नॉवल से रिलेटेड कौन कौन से, जैसे पिकेरेस्क नॉवल हो गया, ओके, तो इस तरह से आपके नॉवल से रिलेटेड टर्म्स आप लोगों को करने हैं। साथ में जो जैसे आप चले जाते हैं रोमांटिक पोएट्री में, जैसे रोमांटिसिज्म में आप स्टडी कर रहे हैं तो रोमांटिसिज्म में आप थ्योरीज किससे, पोएट्री से रिलेटेड जितनी चीज़ें हैं उन चीज़ों को, उन टर्म्स को ले लीजिए और अपने लिए कुछ सीरीज तैयार कर लीजिए। जैसे कुछ सब टाइटल्स होते हैं, बुक्स के सब टाइटल्स हो गए, उनकी आप लोगों के पास एक लिस्ट होनी चाहिए। और अगर आप लोगों के पास में जैसे कुछ पेन नेम्स होते हैं, ओके, पेन नेम्स, उसके साथ में होता है कि वर्ड वर्ड्स जो कॉइन्ड वर्ड्स हैं कि किसने आ, कौन से वर्ड कॉइन्ड किए हैं। कुछ थ्योरीज होती हैं कि उनसे उनको किसने थ्योरीज और उनकी फाउंडर और इन्वेंटर जो भी आपको बोलना है उसको, ओके, और जिन्होंने उनको स्टार्ट किया। तो इस तरह के आप लोगों के पास लिस्ट हो जानी चाहिए और एटलीस्ट इतने राइटर्स तो आप लोग कर लीजिए। इसके अलावा अगर आप लोगों के पास एक बार ये जो स्केलेटन है ये पूरा भर गया है तो आप फिर से दोबारा से आप फाइव दोबारा से कोई दो जो और इम्पोर्टेंट राइटर्स हैं उनको ले सकते हैं। तो आपके पास हर एज के टेन राइटर्स होंगे, उनके बुक्स होंगे, बुक्स से रिलेटेड टर्म्स होंगे, तो आप लोगों को इजीली एक तो रिवाइज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और दूसरा यह होगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा याद होने लगेगा जो आपने याद किया है। अदरवाइज़ आप क्या कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ कि कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि जो एस्पायरेंट्स हैं वो बोल रहे हैं कि हम एमसीक्यूज़ ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। एमसीक्यूज़ ठीक है, एमसीक्यूज़ भी आप डेली बेसिस पे एक एक राइटर आप टारगेट कर लीजिए और चलते रहिए, लेकिन सिर्फ इस पे बेस्ड मत रहिए, एमसीक्यूज़ पे बेस्ड मत रहिए। एग्जाम बेसिक बेसिकली आएगा एमसीक्यूज़ बेस्ड, लेकिन आपको थ्योरीज तो पढ़नी पड़ेंगी, थोड़ा रीडिंग भी कीजिए और टॉपिक्स को थोड़ा ब्रॉड रीडिंग करके समझने की कोशिश कीजिए, इससे आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। तो ये रहा आपका एलटी का सिलेबस और उसको प्रिपेयर करने की जो स्ट्रेटजी है, जैसा मैंने किया किया था जब मेरा पेपर था एलटी का या लेक्चरर का। तो होपफुली कि आप लोग भी इसमें सक्सेस होंगे। अगर आप मेरे ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, नोट्स से जुड़ना चाहते हैं, नोट्स से स्टडी करना चाहते हैं, तो आपको कमेंट बॉक्स में लिंक्स मिल जाएंगे, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। Thank you for watching, see you in next video.